Hello friends, welcome my channel. आज आप सभी के लिए मैं यहाँ daal chawal ki recipe लेके आई हूँ, बहुत ही टेस्टी। इसके लिए हमने एक कटोरी चावल लिए थे, उनको दो से तीन बार वॉश कर लिया है और एक कटोरी दाल ली थी, उसको भी दो से तीन बार वॉश कर लिया है। यहाँ पर दाल मैंने रायर की ली है, इसको तुअर की भी बोला जाता है। उसके बाद इसे हम कुकर में डाल देंगे सभी दाल को। जितनी हमारी दाल है अच्छे से डूब सके उसके एक इंच एक्स्ट्रा पानी हमें इसमें एक्स्ट्रा लेना है। और उसके बाद इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। कुकर का ढक्कन लगा के इसको हम दो से तीन सीटी आने तक गैस पे रख देंगे। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे। जब तक हमारी दाल बॉईल हो रही जब तक हम चावल बना लेते हैं। चावल के लिए मैंने यहाँ भगोनी ली है, इसको गैस पे रख दिया है। अब इसमें दो से तीन चम्मच हम ऑयल ऐड कर देंगे। ये सोयाबीन का ऑयल है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, जब एक चम्मच हम यहाँ जीरा ऐड कर देंगे और एक चम्मच राई ऐड कर देना है। जीरा और राई को हम अच्छे से चटका लेंगे, बिल्कुल डार्क ब्राउन कलर कर लेंगे। जब जीरा और राई को हम अच्छे से चटका के डार्क ब्राउन कलर करते हैं ना, देख सकते हो इतना, तो इसका जो टेस्ट आता है वो चावलों में बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद सभी चावल को हम इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इनको सभी को चला देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ एक कटोरी चावल लिए थे। गैस की फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है। एक कटोरी चावल लिए थे तो मैं यहाँ टू एंड हाफ कटोरी पानी डाल दूँगी। चावल का ढाई गुना हमें यहाँ पानी डालना है। यदि फ्रेंड्स मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कमेंट शेयर करें और यदि मेरी वीडियो आपको पसंद आ जाए तो सब्सक्राइब कर देना। मुझे आप सभी के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अभी फ्रेंड्स मैं यूट्यूब पे नई हूँ, आने वाले टाइम पर मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियो लाऊंगी और थोड़ा बोलना भी अच्छे से सीख जाऊंगी। अभी थोड़ा मैं यूट्यूब से घबराती हूँ, इसीलिए फ्रेंड्स बाकी आप सभी लोग मेरे फैमिली अच्छे बन जाओगे जब वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताते रहा करो कि मैं किस किस चीज़ के लिए आपके लिए वीडियो लेके आऊँ, जिससे क्या है मुझे थोड़ी हिम्मत मिलेगी। उसके बाद इसमें हम आधा नींबू का रस ऐड कर देंगे, जिससे कि हमारे चावल एकदम खिले खिले बने। नींबू का रस डालने के बाद है ना, चावल एकदम चिपकते नहीं हैं आपस में। और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देना था हमें वहाँ। देख सकते हो स्लो गैस के बाद हमने कुछ देर बाद देखते हैं तो हमारे चावल अच्छे से पक चुके होते हैं। और देख सकते हो एक एक चावल बनाए, कितने अच्छे लग रहे हैं jeera rice. आप चाहो तो इसमें एक चम्मच घी डाल लेना, तो उससे भी चावल का जो टेस्ट है वो दुगना हो जाता है।
बाकी ये वैसे भी अच्छे बनते हैं, आप देख सकते हो एक एक खिला। अब हमारे चावल बन गए, हम हम दाल का तड़का तैयार करते हैं। तीन टमाटर, तीन चार हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक लहसुन की गांठ और तीन प्याज लिए हमने। इन सभी को काट लिया है बारीक बारीक। प्याज को मैंने यहाँ लंबेपन पे काटा है, आप भी ऐसे काटना अच्छी लगती है दाल में। और हरी मिर्च भी काट ली है। और जो अदरक और लहसुन थे वो भी आज हम काट के ही डालेंगे इनको बारीक बारीक। दाल में जब अदरक और लहसुन जब काट के डालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। गैस पर हमने कढ़ाई रख दी है फुल फ्लेम करके और उस पर हमने ऑयल ऐड कर दिया है। इसमें ऑयल दो से तीन बड़े चम्मच है। ऑयल गर्म हो रहा है जब तक हमने हम हमारी दाल चेक कर लेते हैं। हमारी दाल जो है अच्छे से बॉईल हो चुकी है, आप देख सकते हो। इतनी ही दाल बॉईल करनी है, ज़्यादा करने से फिर वो घुल जाती है। दाल पकने के बाद भी इसको हम कुकर बंद करके रखते हैं तो भी अच्छे से वो और पक सकती है। दाल प्रेस करके देखिए हमने अच्छे से आसानी से प्रेस हो रही है, इसका मतलब दाल पक गई है। ऑयल गर्म होने पे इसमें एक चम्मच जीरा ऐड कर देना है, आधा चम्मच राई ऐड कर देना है इसमें हमें। जब जीरा और राई हमारे अच्छे से चटक जाएं उसके बाद इसमें दो से तीन पिंच हींग ऐड कर देना है। देख सकते हो कितना अच्छा मैंने यहाँ jeera rice पका लिए हैं। उसके बाद प्याज और हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे और इन सभी को चलाते हुए हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। हमारी प्याज और जो हरी मिर्च है वो हल्की फ्राई हो चुकी है। उसके बाद इसमें हम दो तीन तेज पत्ता डाल देंगे और जो हमने अदरक और लहसुन काटे थे उन्हें भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इनको चलाते हुए और थोड़ा फ्राई कर लेना है हमें। बच्चों को दाल चावल बहुत ही पसंद आते हैं, आप ज़रूर try karen. उसके बाद इसमें कसूरी मेथी ऐड कर दिए हमने थोड़ी सी और उसके बाद इसमें हमें टमाटर ऐड कर देना है और इन सभी को चलाते हुए थोड़ा पका लेना है। उसके बाद इसमें अब हम मसाले ऐड करेंगे। यहाँ नमक हमें थोड़ा सही ऐड करना है कि बस हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो सकें बस। बाकी हमने नमक दाल में भी डाला था, कुछ चावलों में भी है, तो नमक कम ही लेना है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देना है हमें। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है हमें और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देना है हमें। आधा चम्मच हम दाल मसाला ऐड कर देंगे और इन सभी को हम मिक्स कर देंगे।
और एक से दो मिनट हम यहाँ इनको पका लेंगे टमाटर सॉफ्ट होने के लिए। आप देख सकते हो हमारा जो मसाला है अच्छे से पक चुका है, टमाटर हैं वो सॉफ्ट दिख रहे हैं। अब इसमें हमने जो दाल बॉईल करके रखी थी उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। दाल थोड़ी थिक है इसलिए इसमें हम थोड़ा आधा गिलास के लगभग यहाँ पानी भी ऐड कर देना है, क्योंकि आप देख सकते हो अभी दाल जो है वो बहुत गाढ़ी हो रही है, इसीलिए इसमें हम थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। बाकी देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी अच्छी दाल बनी है, आप ज़रूर try karen. कितनी अच्छी आपको खाने में लगती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं मेरे तरीके से आपको दाल। मुझे तो दाल चावल बहुत ही पसंद है। शाम के टाइम इसको आप ज़रूर बनाएं, शाम के टाइम हल्का ही खाना चाहिए हमें खाना। देख सकते हो यहाँ पानी ऐड कर दिया है। हमें दाल की जो क्वांटिटी है वो इतनी ही थिक रखनी है कि ज़्यादा पतली नहीं, ज़्यादा गाढ़ी नहीं। उसके बाद इसमें हरा धनिया ऐड कर दिया है हमने। हमारी दाल का कलर भी बहुत सुंदर आया है, खाने भी जब दिखने में इतनी टेस्टी है तो जाहिर सी बात है खाने में भी बहुत टेस्टी होएगी। वो कितने सिंपल तरीके से बनाया है, कुछ भी इसमें हमने एक्स्ट्रा नहीं किया है, बस सब चीज़ सही तरीके से डाल दो ना तो दाल का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर बनाएं इस तरीके से दाल। मैंने यहाँ दाल चावल सर्व कर दिए हैं और इनको सलाद के साथ रख दिया है। ये शाम के खाने के लिए बनाए हैं। हल्का खाना खाने से अच्छी रहती है हेल्थ। फ्रेंड्स, आपको यदि मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कमेंट शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you so much. मिलती हूँ नेक्स्ट।